अस्सलाम वालेकुम my dear student. आज हम कर रहे हैं chapter number three, Journey of Chocolate, यानी चॉकलेट का सफ़र। तो चॉकलेट जो है वो आ, उसके जो फल हैं वो दरख्तों पे उगते हैं, फिर उनके फलों में से, फलियों में से बीन्स निकाले जाते हैं, बीन्स को साफ़ किया जाता है, खुश्क किया जाता है, ग्राइंड किया जाता है, फिर उनको कुछ और इंग्रेडिएंट्स के साथ मिक्स किया जाता है और फिर पैकिंग के बाद खूबसूरत चॉकलेट हमारे हाथ में होती है जो बहुत मज़े की होती है। तो my dear student, ज़िंदगी भी जो है वो एक जर्नी है। हम पैदा होते हैं, स्कूल जाते हैं, फिर हम जॉब करते हैं और उसके बाद हम इस दुनिया से चले जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने हमें भेजा है कि हम दुनिया में रहते हुए किस तरह हम अच्छी तरह से इस सफ़र को गुजार सकते हैं, क्योंकि ज़िंदगी तो असल में हमेशा वाली ज़िंदगी इस ज़िंदगी के बाद शुरू होनी है। तो हम आ, मुश्किल अल्फाज की तरफ आते हैं। हिस्टोरियन, हिस्टोरियन कहते हैं हिस्ट्री बताने वाले को, तारीख़ बताने वाले को, और Urdu में इसका मानी होता है मुअर्रिख, यानी हमें हिस्टोरियन जो हैं वो तारीख़ के बत, के बारे में बताते हैं। तो हम जो है वो चॉकलेट की हिस्ट्री आज जानेंगे। एंशिएंट टाइम्स, एंशिएंट टाइम्स आप जो है इसकी प्रोनाउंसिएशन मेरे साथ भी बोलें, एंशिएंट, इसमें सी आई शीन की आवाज़ निकालता है। एंशिएंट टाइम्स यानी ज़माना कदीम, गुजरा हुआ ज़माना। सिंबल, सिंबल कहते हैं किसी निशान को, अलामत को, ठीक है। वेल्थ, वेल्थ कहते हैं दौलत, वेल्थ, जिसके पास ज़्यादा पैसे हों, गोल्ड हो, वो वेल्थी होता है, वेल्थ। और अफोर्ड कहते हैं have enough money to pay for, यानी ताकत खरीद को या इस्तिताअत रखना। जब हम कहते हैं वो चीज़ अफोर्ड कर सकता है तो इसका मतलब है वो चीज़ खरीद सकता है, उसके पास इतने पैसे हैं। फिर है एक्सप्लोरर्स, एक्सप्लोरर्स, एक्सप्लोर करने वाले। A person who explores a new or unfamiliar area, वो बंदा जो एक नई चीज़ दरियाफ्त करता है या उसका खोज लगाता है या तलाश करता है, तो एक्सप्लोरर जो है वो तलाश करने वाले को कहते हैं। ब्रॉट जो है वो है लाना, जैसे ब्रिंग का पास्ट टेंस है ब्रॉट, लाया, और बॉट है खरीदना, बाय करना। तो बॉट जो है आप पैसे दे के चीज़ खरीदते हैं और ब्रॉट आप लाते हैं। पॉपुलर, लाइक्ड बाय मैनी पीपल, किसी चीज़ को हम पॉपुलर कहते हैं जो कि बहुत सारे लोगों में मकबूल हो, उसको हम कहते हैं वो पॉपुलर है। तो चॉकलेट जो है वो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, ख़ासतौर पे बच्चों में। फिर है क्विकली। क्विकली का मतलब होता है एट अ फास्ट स्पीड, बहुत तेज़ी से, तेज़ी से, क्विकली कहते हैं बहुत तेज़ी से। स्प्रेड कहते हैं फैलाना। Open out something so as to extend its surface area, फैलने को, जैसे आप केचप को फैलाते हैं और कोई भी चीज़ बहुत जल्दी लोगों में मशहूर हो जाती है, उसको भी स्प्रेड कहते हैं। फिर है यूरोप। यूरोप जो है वो एक कॉन्टिनेंट का नाम है। The continent that is to the east of the Atlantic Ocean, to the north of the Mediterranean and to the west of Asia. ये सारे कंट्रीज जो हैं ये यूरोप कहलाते हैं, जो कि अटलांटिक ओशन और मेडिटेरेनियन सी के दरमियान है, जिसमें United Kingdom, France, Spain, Germany और रोमानिया, यूक्रेन, ये सारे, इटली जो हैं, ये सारे कंट्रीज जो हैं यूरोप कहलाते हैं। थ्रू आउट का मतलब होता है in every part of a place. Throughout Europe यानी जो चॉकलेट है वो थ्रू आउट यूरोप बहुत मशहूर हो गई, हर जगह पर, थ्रू आउट हर जगह पर, यानी यूरोप के हर मुल्क में। अमेज्ड, ग्रेटली सरप्राइज्ड। अमेज्ड के मानी है हैरान होना। आप क्यों जब हैरान होते हैं तो आपकी आंखें फट जाती हैं, मुंह खुल जाता है, इसको अमेज्ड, हैरान। फिर है कोको ट्री। ये कोको ट्री है, आप देख रहे हैं कि ये एक यूनिक ट्री है, इसका फल इसकी शाखों से, तने से लटका होता है और ये इसका फल है, फली के अंदर इसके बीन्स होते हैं। फ्लावरिंग ग्रो ऑन ट्रंक, ये आमतौर पे जो शाखें होती हैं, नरम शाखें, उन पे फूल खिलते हैं, लेकिन इस ट्री के फूल इसके तने पे खिलते हैं। Flowers growing on trunk, trunk दरख्त के तने को कहते हैं। पॉड, पॉड कहते हैं an elongated seed vessel of a leguminous plant such as the pea splitting open on both sides when ripe. Pod कहते हैं फली, जिसको हम Urdu में कहते हैं। जैसे आपके मटर की फलियां होती हैं, उनको जो चीज़ फ्रूट फलियों वाला होता है उसे लेग्यूम कहते हैं, लेग्यूमिनस प्लांट। तो इसको फली को खोलते हैं और उसके अंदर से बीन्स निकलते हैं, तो इसके भी कोको ट्री के भी पॉड्स होते हैं जिनके अंदर से कोको बीन्स निकलते हैं।
फिर है राइपन। राइपन का मतलब होता है पका हुआ। Fruit or grain develop to the point of readiness for harvesting and eating. वो फ्रूट जो खाने के काबिल हो, पका हुआ हो, उसको कहते हैं राइपन। फिर है हीप। हीप कहते हैं an untidy collection of objects placed haphazardly on top of each other. जैसे आप ये देख रहे हैं, ये कोको पॉड्स का हीप है, इसको Urdu में ढेर या ढेरी भी कहते हैं। फिर है delicious, highly pleasant to the taste, जो आपको बहुत मज़ेदार लगे, और Urdu में इसको मज़ेदार कहते हैं डिलीशियस। आपके मुंह से टपकने लग जाती है और आपको बहुत मज़ा आता है। डिलीशियस चीज़ को आप बहुत देर तक अपने मुंह में उसका अच्छा जायका महसूस करते हैं। फिर है ड्राइंग, बिकम ड्राई, किसी चीज़ को खुश्क करना, उसको ड्राइंग कहते हैं। तो कोको बीन्स को ड्राई किया जाता है। फिर है रोस्टेड। रोस्टेड का मानी होता है cooked food cooked by prolonged exposure to heat in an oven or over a fire. आप बहुत देर तक एक चीज़ को आग के ऊपर गर्म करते हैं तो उसे रोस्ट करना कहते हैं। तो कोको बीन्स को भी रोस्ट किया जाता है, भुनाई की जाती है इनकी। फिर है एडिबल। एडिबल का मानी होता है fit for suitable to be eaten, वो चीज़ जो खाने के लायक हो उसको एडिबल कहते हैं, खाने के काबिल। फ्लेवर, फ्लेवर जो है the distinctive taste of a food or drink, किसी भी चीज़ का जायका आप देखें कि मुख्तलिफ रंग जैसे आइसक्रीम के होते हैं, इन का जायका हर एक का फ़र्क होता है, तो इनको फ्लेवर्स कहते हैं। पुअर्ड, किसी flow rapidly in a steady stream, उंडेलना, इसको पुअर करना कहते हैं कि आप एक चीज़ से दूसरे चीज़ में चीज़ को उंडेलते हैं, पुअर्ड। फिर है हैबिट। हैबिट का मानी होता है रेगुलर टेंडेंसी या प्रैक्टिस, किसी चीज़ को बार बार करना। तो चॉकलेट खाने के बाद अपने दांत ज़रूर साफ करने, वरना मीठे होने की वजह से आपके दांत ख़राब हो सकते हैं चॉकलेट अगर आप ज़्यादा खाएंगे तो। तो हैबिट होती है आदत। तो दांत सोने से पहले दांत साफ करके सोना बहुत अच्छी आदत है। और अच्छी आदतें कौन सी हैं? मसलन सच बोलना। O you who believe fear Allah and speak words of truth. ए लोगो जो ईमान लाए हो, अल्लाह से डरो और हमेशा सच्चे अल्फाज का इस्तेमाल करो। तो प्यारे बच्चों, सच बोलने के साथ कुरान मजीद को तर्जुमे के साथ भी पढ़ें ताकि आप कभी झूठ की तरफ माइल ना हो। इस दुनिया में भी कामयाबी हासिल करेंगे और आखिरत में।
तो आज के सबक में हमने जो है चॉकलेट का जर्नी पढ़ा। तो सबसे पहले हार्वेस्टिंग होती है, जब फल जो है वो पक जाता है तो हम उसको उतारते हैं, फिर उसके अंदर से हम बीज निकालते हैं। बीन के उनको ड्राई किया जाता है, फिर उनको रोस्ट किया जाता है अवन में, फिर उनको बारीक पीसा जाता है, फिर उनके अंदर मज़ीद चीज़ें डाल के उनकी टेम्परिंग की जाती है, फिर उनकी मोल्डिंग की जाती है और फिर हम इसको खूबसूरत रैप पेपर में रैपिंग कर लेते हैं। तो प्यारे बच्चों, उम्मीद है आज आपको जो चैप्टर है Journey of Chocolate वो पसंद आया होगा। बाकी चैप्टर आप खुद पढ़ें, मुश्किल अल्फाज के मानी मैंने आपको सिखा दिए। इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।